हमने ये डिस्कस किया कि अगर हम एक Phenogram डिसिमिलैरिटीज़ की बेस के ऊपर बनाना चाहते हैं तो हमने डाटा मैट्रिक्स के अंदर उन बॉक्सेस को फिल करना है जो क्रॉसेस के नीचे हैं। अगर हम क्रॉसेस के ऊपर वाले बॉक्सेस और नीचे वाले बॉक्सेस को देखें तो ये एक किस्म के रेप्लिका हैं, लेकिन हमने एक रूल बनाया हुआ है कि हम जब डिसिमिलैरिटी की बेस के ऊपर एक Phenogram कंस्ट्रक्ट करेंगे तो क्रॉसेस के नीचे वाले बॉक्सेस को हम फिल करेंगे। अब अगर इस डाटा मैट्रिक्स के अंदर हम देखें तो इस डाटा मैट्रिक्स के अंदर जो सबसे छोटी वैल्यू है वो टू है, और ये जो टू वैल्यू है ये किसके दरमियान में है? ये बी और सी के दरमियान में है। इसका मतलब है जो दो वैल्यू है ये बी और सी के दरमियान में है और ये सबसे छोटी वैल्यू है, और ये किस चीज को रिप्रेजेंट कर रही है? ये डिसिमिलैरिटी को रिप्रेजेंट कर रही है। इसका मतलब है इन दो स्पीशीज के अंदर डिसिमिलैरिटी सबसे कम है। सबसे कम डिसिमिलैरिटी होने का मतलब ये है इनमें सिमिलैरिटी सबसे ज्यादा है। तो जब हम एक क्लस्टर बनाएंगे तो सबसे पहले हम इन दोनों स्पीशीज का क्लस्टर बनाएंगे। इसी तरीके से अगर हम नेक्स्ट मूव करें तो नेक्स्ट इस टेबल के अंदर जो वैल्यू है वो थ्री है, और थ्री जो वैल्यू है ये सी और बी के दरमियान में है। इसी तरीके से जो नेक्स्ट ए और ई के दरमियान में जो वैल्यू है वो फोर है। तो हमने इस तरीके से इन डिफरेंट वैल्यूज को सिलेक्ट करते हुए तीन डिफरेंट क्लस्टर्स बनाए। अब हम ये चाहते हैं कि ये जो तीन क्लस्टर्स बने हुए हैं हमें ये मालूम हो कि इनमें से कौन से क्लस्टर्स ऐसे हैं जो एक दूसरे से ज़्यादा क्लोज हैं और कौन सा क्लस्टर है जो कि एक दूसरे से थोड़ा डिफरेंट है। उसके बाद स्पीशीज के दरमियान में जितने भी डिफरेंसेस हों, क्योंकि उनका एंसेस्टर एक है, वो किसी एक कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व होते हैं, इस वजह से उनके अंदर बहुत सारी डिसिमिलैरिटीज के बावजूद कुछ ना कुछ सिमिलैरिटीज ज़रूर होती हैं, और एक वक्त आता है कि वो सारी की सारी स्पीशीज एक दूसरे के साथ मिल जाती हैं और एक सिमन सिंगल कॉमन क्लस्टर बनता है। इस तस्वीर के अंदर अगर हम देखें तो सबसे पहला जो हमारे पास क्लस्टर बना वो बी और सी का था और इसकी जो डिसिमिलैरिटी की वैल्यू थी वो दो थी। दूसरा जो क्लस्टर हमारे पास बना वो ए और ई का था और इसके दरमियान में जो डिसिमिलैरिटी की वैल्यू थी वो तीन थी। इसका मतलब है ए और ई का जो रिलेशनशिप है वो सी और बी के मुकाबले में कम स्ट्रांग है। अब हम ये जानना चाहते हैं कि जो डी स्पीशीज है वो सी और बी के ज्यादा करीब है या ए और ई के ज्यादा करीब है। उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम सी और बी की डिसिमिलैरिटी की वैल्यू को देखते हैं, कंपेयर करते हैं डी के साथ। अगर इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो हमने जब डी और सी की वैल्यू को देखा तो वो आठ थी और डी और बी की वैल्यू को देखा तो ये सिक्स थी। हमने क्या किया, इन दोनों वैल्यूज को ऐड किया, इन दोनों वैल्यूज को ऐड किया तो वैल्यू हमारे पास फोर्टीन आई। इसको हमने क्योंकि दो स्पीशीज के साथ हमने कंपैरिजन किया है इस वजह से इसको हमने दो पे डिवाइड किया। जब इसको दो पे हमने डिवाइड किया तो हमारे पास जो आंसर आया वो सेवन था। इसका मतलब है कि सी और बी के साथ डी की जो डिसिमिलैरिटी है वो सेवन है। इसी तरीके से जब ए और ई के साथ हमने डी की डिसिमिलैरिटी निकाली तो डी और ए के दरमियान जो डिसिमिलैरिटी थी वो फोर थी और डी और ई के दरमियान में जो डिसिमिलैरिटी की वैल्यू है वो सिक्स है। अब इन दोनों वैल्यूज को अगर हम ऐड कर दें तो दोनों वैल्यू को ऐड करने के बाद हमारे पास जो वैल्यू आई वो टेन है। अब क्योंकि दो स्पीशीज के साथ हमने डी को कंपेयर किया है इस वजह से जो हमारे पास टोटल वैल्यू आई इसको हम डिवाइड करेंगे टू के ऊपर। जब टू के ऊपर डिवाइड किया तो हमारे पास आंसर फाइव आया। इसका मतलब है डी की जो डिसिमिलैरिटी है ए और ई के साथ वो फाइव है और डी की जो डिसिमिलैरिटी है वो सी और बी के साथ वो सेवन है। तो डिसिमिलैरिटी किसके साथ कम है? डिसिमिलैरिटी इनकी ए और ई के साथ कम है। इसका मतलब ये है डी का जो रिलेशनशिप है वो ए और ई के साथ ज्यादा है क्योंकि यहां पे डिसिमिलैरिटी कम है, पांच है। डिसिमिलैरिटी कम होने का मतलब ये है इनकी सिमिलैरिटी ज्यादा है, इसीलिए इस क्लस्टर के अंदर हमने डी को ए और ई के साथ कंबाइन कर दिया। अब इन दोनों क्लस्टर्स के हमने जो डिसिमिलैरिटीज की वैल्यूज थी वो कंप्यूट की। नीचे अगर हम स्लाइड में देखें तो एक तरफ बी और सी है और दूसरी तरफ ए, ई और डी है। इनकी वैल्यूज को जब हमने टेबल में से देखा डाटा मैट्रिक्स के अंदर और उनकी तमाम वैल्यूज को हमने पुट किया और इसका टोटल किया तो ये 40 बना, क्योंकि ये सिक्स स्पीशीज का कॉम्बिनेशन है, सिक्स से इसको डिवाइड किया तो हमारे पास 6.6 डिसिमिलैरिटी की वैल्यू आई। तो 6.6 के ऊपर हमने इन तमाम स्पीशीज को यानी दोनों क्लस्टर्स को ज्वाइन कर दिया और हमारे पास एक सिंगल क्लस्टर बन गया। तो ये जो क्लस्टर है ये डिसिमिलैरिटी की बेस के ऊपर बनाया गया है।